Hello friends, Academy Plus channel में एक बार फिर से आप, आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये food adulteration का पार्ट टू है, इसके आगे पार्ट थ्री और पार्ट फोर भी आएंगे। जैसे मैंने पहले बताया था, ये topic थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा सा बड़ा है, इस वजह से ये टाइम ज़्यादा ले रहा है, इस वजह से आप लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा पार्ट में इसको कवर करना पड़ेगा। ओके, सो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। सो आगे की बात करते हैं, what is unsafe food. Okay, as an article of food whose nature, substance or quality is so affected as to render it injurious to health, this includes foods which, मतलब कि ऐसे सब्सटेंस या फिर ऐसे आर्टिकल जो फूड, फूड ऑफ आर्टिकल्स हैं जिसका नेचर या सब्सटेंस या क्वालिटी उस फूड की इस तरह से इफेक्टिव हो, अफेक्टेड हो जाए जिससे कि वो हेल्थ के लिए इंजूरियस हो जाए। ऐसे फूड में कौन-कौन से आते हैं, क्या-क्या उनकी कैटेगरी होती है। कंटेन एनी पॉइजनस और deleterious substance in the packaging और फूड इटसेल्फ, मतलब किसी तरह का पॉइजनस जो सब्सटेंस है वो या तो पैकेजिंग में या फिर फूड में ही हो, तो ये सब क्या है, ये अनसेफ फूड में आएंगे। Then next है फिल्थी, पेट्रिएट और रॉटन, डिकम्पोज्ड और डिजीज एनिमल सब्सटेंस और वेजिटेबल, इस तरह का कुछ भी अगर फूड में प्रेजेंट है तो वो अनसेफ फूड है। Then having processed unhygienically, जैसे कि इसमें, अ, जो फूड सेफ्टी का जो मेन प्रिंसिपल है वो गुड हाइजीन प्रैक्टिसेस पे ही डिपेंड है। तो अगर फूड ही अनहाइजीनिकली प्रिपेयर किया गया है तो फूड किसी भी तरह से सेफ नहीं हो सकता। ओके, और may contain any harmful substance like bacteria और फंगल टॉक्सिन्स, जैसे कि एफ्लाटॉक्सिन है या ओक्राटॉक्सिन है, ये अगर फूड में प्रेजेंट हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस हैं। Next, has been substituted wholly or in part of with inferior or cheaper substance like husk, starch or sawdust, uh, to spice powder and starch to milk powder. Okay, मतलब इसमें कि ये है कि हम इसमें अडल्ट्रेंट कर रहे हैं फूड के साथ। फॉर एग्जांपल जैसे कि स्पाइस पाउडर है, उसके अंदर हम अगर स्टार्च डाल रहे हैं या आर्टिफिशियल कलर डाल रहे हैं या नॉन परमिटेड जो कलर हैं वो डाल रहे हैं या एक्सेस में डाल रहे हैं। ओके, मिल्क पाउडर है, मिल्क पाउडर हम स्टार्च को ऐड कर रहे हैं, तो ये सब क्या हुआ, ये सब अनसेफ फूड कैटेगरी में आएगा क्योंकि ये सारे ही कंपोनेंट्स काफ़ी डेंजरस हैं हमारे हेल्थ के लिए। फिर next, substances which added directly to the food और as an ingredient which are not permitted like preservatives to milk. Okay, बहुत सारे जो वेंडर्स हैं वो मिल्क की जो जो मिल्क की शेल्फ लाइफ है उसको बढ़ाने के लिए ना उसमें न्यूट्रलाइज़र मिलाते हैं, ओके, प्रिजर्वेटिव्स मिलाते हैं जो कि परमिटेड नहीं है, किसी भी तरह से उनको परमिशन नहीं दी जा सकती इस चीज़ के लिए, लेकिन वो ऐड करते हैं। फाइन, तो इसका मतलब वही है कि वो डायरेक्टली उसमें ऐड किया गया हो वो इंग्रेडिएंट जो कि परमिटेड नहीं है, like preservatives to milk. Okay, next, have had any of the natural constituents abstracted completely or in part. मतलब मान लीजिए कि फॉर एग्जांपल स्पाइसेस हैं, ओके, uh, ऐसे कोई पाउडर फॉर्म नहीं बोल रहे हैं, जैसे कि कार्डमम हो गया, इलायची हो गई या फिर लौंग हो गया, ये स्पाइसेस हैं, तो इनके अंदर से जो एसेंशियल ऑयल होते हैं उनको उनको एक्सट्रैक्ट कर लें, ठीक है, उनका एक्सट्रैक्शन कर लें, तो उसमें कुछ खास बचता नहीं फिर। ओके, तो ये उन चीज़ को बोल रहा है कि जो नेचुरल कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं अगर हम उनको एब्स्ट्रैक्ट कर लें या उसमें से निकाल दें, चाहे वो थोड़ा पार्ट निकालें या कम्प्लीटली निकाल लें, तो वो अनसेफ फूड की कैटेगरी में आएगा। दूसरा है, नेक्स्ट है, have been flavoured, coloured, process to make a food appear better than it actually. मतलब कि चाहे फूड कैसा भी दिख रहा हो, लेकिन हम उसको अच्छा दिखाने के लिए उसमें फ्लेवर हम ऐड कर दें, उसको कलर को चेंज कर दें, उसको प्रोसेस कर दें, तो भी ये अनसेफ फूड कैटेगरी में ही आएगा। क्योंकि हम जो एक्चुअल फूड का जो नेचर है या उसका जो टेक्सचर है हम उसको ही चेंज कर रहे हैं। ओके, फिर नेक्स्ट है कंटेन कलरिंग मैटर और preservatives other than that specified. मतलब कि जो fssai ने जो स्पेसिफाई कर रखे हैं प्रिजर्वेटिव्स, उसके अलावा अगर हम उसमें कुछ ऐड कर रहे हैं या फिर कलरिंग एजेंट्स को ऐड कर रहे हैं तो वो अनसेफ फूड कैटेगरी में आएंगे। नेक्स्ट, आर इन्फेक्टेड और इन्फेस्टेड विद वॉर्म्स, वेविल्स और इंसेक्ट्स। तो ये सब क्या है? ये सब अनसेफ फूड कैटेगरी में आएंगे, क्योंकि अगर इंसेक्ट ने उसको इन्फेस्ट किया हुआ है, वॉर्म्स ने उसको इन्फेक्ट किया हुआ है, या फिर विविल्स हैं या इंसेक्ट्स हैं, तो कहीं ना कहीं उनके टॉक्सिन्स भी उस फूड में प्रेजेंट होंगे। ओके, तो वो डेंजरस हो सकते हैं हेल्थ के लिए। आर मिसब्रांडेड और सब स्टैंडर्ड और कंटेन एक्सट्रेनियस मैटर। तो पहले बता चुके हैं कि ये डेंजरस होते हैं और ये आ, सेफ नहीं होते किसी भी तरह से हेल्थ के लिए। Contain pesticides specified by regulations.
अगर पेस्टिसाइड्स हैं, ओके, और अगर वो इस जो रेगुलेशन है उसके अकॉर्डिंग है तो तो ठीक है, बट अगर रेगुलेशन के अकॉर्डिंग नहीं है तो वो अनसेफ है। फाइन। अब बात कर लेते हैं कॉमन अडल्ट्रेंट्स की, कि कॉमन अडल्ट्रेंट्स क्या-क्या होते हैं। So grains expose to insects, rodents can contaminate the faeces and insect eggs larva, also made ideal condition for fungal growth. मतलब कि जो ग्रेन्स होते हैं, ठीक है, फूड ग्रेन्स हैं, अगर उनको हमने इंसेक्ट से, रोडेंट से किसी तरह से एक्सपोज कर दिया तो वो उस फूड में उनके फीसेस के थ्रू वो कंटामिनेट हो जाएगा वो फूड, ओके। और जो इंसेक्ट के लार्वा हैं, एग्स हैं, और जो उसके फीसेस हैं इंसेक्ट और रोडेंट्स के, ये सब फंगल ग्रोथ के लिए काफ़ी फेवरेबल होते हैं, ठीक है। तो वो फंगल ग्रोथ को प्रमोट करेंगे, जो कि अच्छा नहीं होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से कॉमन अडल्ट्रेंट्स होते हैं, ओके। ये, आ, ये टेबल्स हैं जिसमें उन चीज़ों को, आ, जो सारे फूड ग्रुप्स हैं उनको हमने कैटेगराइज कर रखा है। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट। फॉर एग्जांपल फूड ग्रुप्स हैं, फूड आइटम्स में है, मतलब उस फूड ग्रुप में कौ-, किस फूड आइटम, आइटम में वो चीज़ आती है, फिर उसमें इंटेंशनली एडेड कौन-कौन से अडल्ट्रेंट्स हैं और अनइंटेंशनली एडेड कौन-कौन से हैं। Fine. So cereals and pulses हैं और उनके प्रोडक्ट्स हैं, इसमें राइस और वीट आता है, ठीक है। तो राइस और वीट में इंटेंशनली एडेड कौन-कौन सी चीज़ें हैं, लाइक स्टोन्स हैं, ग्रिट्स हैं, स्ट्रॉ। फाइन। अनइंटेंशनली एडेड कौन-कौन से हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, फंगल टॉक्सिन्स है, डर्ट है, पेस्ट ड्रॉपिंग्स हैं, hair infection, insect infection etcetera. So, so ये जो बोल रहे हैं कि हम पेस्टिसाइड्स और फंगल टॉक्सिन्स ये अनइंटेंशनली कैसे हैं, तो सिंपल सा है कि जब, अ, वीट या जो राइस है उनको जब ग्रो कराते हैं तो उनको इंसेक्ट से बचाने के लिए हम कहीं ना कहीं पेस्टिसाइड का यूज़ करते हैं, ग्रोथ प्रमोटर का यूज़ करते हैं उनके अच्छे ग्रोथ के लिए, ओके। और इस वजह से जब उनकी हार्वेस्टिंग करते हैं तो हो सकता है उनके कुछ ट्रेसेस उसमें रह जाएं, तो ये इंटेंशनली नहीं होता, ओके, इसलिए ये अनइंटेंशनली कैटेगरी में आते हैं। लेकिन जो स्टोन्स पाए जाते हैं, स्ट्रॉ पाए जाते हैं, ये इंटेंशनली है क्योंकि आप तो उनको, उसको साफ कर रहे हो ना, तो स्टोन्स तो नहीं पाए जा सकते, दैट्स इट। सो ये इंटेंशनली है। अब बात करते हैं आगे फ्लावर मतलब कि आटा, मैदा, इन सब की। सो जो इंटेंशनली एडेड में है फॉरेन स्टार्च, मतलब कि मान लीजिए कि, आ, आटा में कुछ स्टार्च होंगे, लेकिन उसके अलावा जो फॉरेन स्टार्च मिलाते हैं, अलग से कुछ किसी और चीज़ का स्टार्च मिलाते हैं, मान लीजिए कि जैसे कि कॉर्न, कॉर्न स्टार्च है, हमने उसको ऐड कर दिया, ओके, तो वो क्या हुआ, इंटेंशनली एडेड है, क्योंकि वो हमने मिलाया है उसमें, वो अपने आप नहीं मिल सकता। फिर चाक पाउडर है, ये भी इंटेंशनली ही ऐड किया जाता है। बाकी अनइंटेंशनली जैसे कि वीट राइस का था, सेम वैसे ही इसके लिए भी है। देन सेमेलिना लाइक सूजी, इसमें सैंड आप सबने अक्सर देखा होगा कि सैंड पाया जाता है। और अनइंटेंशनली क्या होता है कि आयरन फिलिंग्स वगैरह पाए जाते हैं। बाकी जो आ, ये आपके पेस्टिसाइड्स हैं, फंगल टॉक्सिन्स हैं, ये सब भी उसमें हो सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं पल्सेस की। इसमें फॉरेन पल्सेस ऐड किए जा सकते हैं, लाइक लेथरस सैटिवस, एग्जाम्पल केसरी दाल, इसका जो लेटेस्ट लेथरस सैटिवस इसका जो कॉमन नेम है वो केसरी दाल है, तो ये काफ़ी डेंजरस होता है। ओके, देन वैसे ही same Lens esculenta, artificial colours, stones, oil, talc, ये सब इसमें आर्टिफि-, जानबूझ के या फिर इंटेंशनली ऐड किए हुए होते हैं। बाकी अनइंटेंशनली लाइक पेस्टिसाइड्स वैसे ही सेम जैसे कि वीट और राइस के लिए थे, ठीक। फिर besan flour of other pulses, product made like नमकीन, मिठाई, इन सब का, तो इसमें क्या है कि वहीं फॉरेन स्टार्च मिलाना, फॉरेन पल्सेज मिलाना, नॉन परमिटेड कलर्स मिलाना, एल्यूमिनियम फॉइल का यूज़ करना। मिठाई में जनरली सिल्वर फॉइल का यूज़ किया जाता है, ओके, मतलब प्योर जो सिल्वर होता है उसकी, उसका फॉइल यूज़ किया जाता है, जो उसमें आपने उसका, आ, उस पर एक सिल्वर आपने देखी होगी, मिठाइयों पे लगी हुई होती है, तो वो सिल्वर फॉइल का होता है यूज़, लेकिन उसको अडल्ट्रेट करते हुए एल्यूमिनियम फॉइल का यूज़ कुछ लोग करते हैं, जो कि डेंजरस है हेल्थ के लिए। और बाकी इसमें भी पेस्टिसाइड्स वगैरह का और जो फंगल टॉक्सिन वगैरह, डर्ट वगैरह है, इन सब का वैसे ही अनइंटेंशनली पाया जा सकता है। अब बात करते हैं मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स की। मिल्क में वाटर, फॉर्मेलिन मिलाना, boric acid, neutraliser like sodium bicarbonate, urea, caustic soda, starch मिलाना, फैट मिलाना, एक्स्ट्रा फैट, तो ये सब क्या है, ये इंटेंशनली एडेड है। अनइंटेंशनली एंटीबायोटिक रेसिड्यूज और पेस्टिसाइड रेसिड्यूज अनइंटेंशनली है। मिल्क पाउडर और घी में sugar, starch, removal of fat, मतलब मिल्क से हम फैट को हटा लें, ठीक है, उसमें अलग तरह से हम वनस्पति मिला दें या घी में हम वनस्पति मिला दें, एनिमल फैट मिला दें, ये सब क्या हुआ, इंटेंशनली हुआ। पेस्टिसाइड रेसिड्यू अनइंटेंशनली। बटर में आर्टिफिशियल नॉन परमिटेड कलर्स का ऐड करना इंटेंशनली, पेस्टिसाइड रेसिड्यू का पाया जाना अनइंटेंशनली। मिठाई, starch, non permitted colour, aluminium foil, ये क्या हुए, इंटेंशनली हुए। और माइक्रोब्स एंड देयर टॉक्सिन्स अगर प्रेजेंट हैं तो अनइंटेंशनली।
फिर नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट एडिबल ऑयल्स एंड फैट्स। दोस्तों अगर मैं थोड़ा फास्ट चल रहा हूँ तो उसके लिए सॉरी, आप लोग वीडियो को पॉज कर करके इन चीज़ों को लिख सकते हैं। और कोशिश हम ये कर रहे हैं कि जितनी जल्दी हो सके आप लोगों के सारे टॉपिक्स कवर करा लिए जाएं। तो अगर फास्ट चलें तो आप लोग कमेंट करिएगा, हम थोड़ा स्लो हो जाएंगे, बाकी अगर कोई दिक्कत नहीं तो चलने देते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट है एडिबल ऑयल्स एंड फैट्स। सो इसमें क्या है, वेजिटेबल ऑयल्स हैं। वेजिटेबल ऑयल्स में क्या क्या इंटेंशनली ऐड किए जाते हैं, कॉटन सीड्स और कॉटन सीड ऑयल है, कैस्टर ऑयल है, मिनरल ऑयल है, आर्जिमॉन ऑयल, ओके, आर्जिमॉन मैक्सिकाना जैसे कि एक है उसका ऑयल, कलर ऐड करना मतलब आर्टिफिशियल कलर ऐड करना, और अनइंटेंशनली क्या है, pesticides and fungal toxins like aflatoxin, जैसे मैंने पहले एग्जांपल दिया था। देन नेक्स्ट वनस्पति घी का, लाइक हाइड्रोजिनेटेड फैट इसको बोलते हैं, इसमें कलर का ऐड होना और चीपर ऑयल का मिलाना, एनिमल फैट का मिला देना, वैक्स का मिला देना, ये अपने आप में काफ़ी डेंजरस है, ओके। और इसमें अनइंटेंशनली क्या मिलता है, निकल का रेसिड्यू। फिर है स्पाइसेस। स्पाइसेस में होल मतलब कंप्लीट स्पाइस और पाउडर फॉर्म दोनों होते हैं। तो पहले हम देख लेते हैं होल का, जैसे कि clove and cardamom like spices. तो इसमें क्या है, एसेंशियल ऑयल का एक्सट्रैक्ट कर लेना, मतलब उनको एक्सट्रैक्ट ही करके निकाल लेते हैं हम, उसमें एक्स्ट्रा कलर मिला देना, ओके। ये सब क्या हुआ, ये इंटेंशनली एडेड एडल्ट्रेंट्स हैं। देन पेस्टिसाइड्स का पाया जाना अनइंटेंशनली है। ब्लैक पेपर, ब्लैक पेपर में क्या है, पपाया सीड को हम मिला देते हैं, ओके। उसके बाद फिर हम उस पर मिनरल ऑयल की कोटिंग कर देते हैं, लाइक वो पपाया की तरह वो दिखे, फाइन। और पेस्टिसाइड्स का पाया जाना अनइंटेंशनली है। देन असाफिटिडा लाइक हींग, इसमें फॉरेन रेजिन का पाया जाना अगर है तो ये इंटेंशनली है, ओके। स्पाइस पाउडर, इसमें मैं like metanil yellow, lead chromate, Sudan dye, starch, husk bran, ये सब अगर उसमें प्रेजेंट हैं तो ये सब क्या है, इंटेंशनली हैं। और अगर पेस्टिसाइड्स हैं, हैवी मेटल्स हैं, ये सब प्रेजेंट हैं तो ये सब क्या है, अनइंटेंशनली है, फाइन, ओके। सो नेक्स्ट देख लेते हैं beverages like tea leaves and powders, foreign leaves, exhausted leaves, husk, straw, artificial colours, ये सब क्या है, इंटेंशनली एडेड हैं। मतलब टी लीव्स हैं या उसके पाउडर हैं, अगर उसमें हम हमने फॉरेन लीव्स मिला रखे हैं, मतलब वो टी लीव्स नहीं है बट उसमें हमने कोई ऐसे एक्स्ट्रा लीव्स डाल दिए हैं, पता नहीं वो पॉइजनस हो कैसा हो, बस डाल दिए हैं उसको अडल्ट्रेट करने के लिए। देन एग्जॉस्टेड लीव, मतलब टी लीव्स तो ये हैं बट वो एग्जॉस्टेड हैं, उसका यूज़ हो चुका है, उसको हमने मिला दिया। सो ये सब क्या है, ये इंटेंशनली एडेड अडल्ट्रेंट्स है, फाइन, कॉमन अडल्ट्रेंट्स है, okay. Iron fillings tea leaves में अगर है तो ये अनइंटेंशनली है, ये प्रोसेसिंग के टाइम पे हो सकता है मिल जाए।
Coffee powder, chicory, tamarind seed powder, oh sorry, tamarind seed powder, starch, colours, ये सब भी क्या है, कॉमन अडल्ट्रेंट्स हैं जो इसमें चिकोरी है। दोस्तों ये ज़्यादातर इसका यूज़ करते हैं कॉफ़ी पाउडर में। ओके, इनको टेस्ट कैसे करना है इसी चैप्टर में ही हम आपको बताएंगे कि इनको हम आइडेंटिफाई कैसे करें कि ये अडल्ट्रेंट, इसमें अडल्ट्रेंट्स ये ऐड हैं, इनको हम आइडेंटिफाई भी करेंगे। इसमें आप लोगों का एक टॉपिक और भी कवर हो जाएगा जो कि fssai का है कि जो टेस्टिंग मेथड्स हैं, ओके, तो भी उस, इसी में ही कवर हो जाएंगे वो। फिर नेक्स्ट बात करते हैं सॉफ्ट ड्रिंक्स के। Saccharin, brominate, brominates, vegetable oils, colours, excess colour मतलब एक्सेस जो नॉन परमिटेड कलर हैं या आर्टिफिशियल कलर हैं उनका जो ऐड करना, ये सब इंटेंशनली में ऐड होते हैं। पेस्टिसाइड्स अनइंटेंशनली पाए जाते हैं। स्वीटनिंग एजेंट्स में क्या है, शुगर है, स्टार्च और बबल्स का पाया जाना, ये इंटेंशनली है। देन हनी में, हनी में शुगर मिला दिया जाता है। ओके, प्योर हनी होता है बट उसमें प्योर हनी को अगर हनी थोड़ा सा निकाल के उसके अंदर उस कंटेंट को पूरा करने के लिए, वॉल्यूम पूरा करने के लिए हम उसमें शुगर ऐड कर देते हैं, तो वो क्या हुआ, वो अनइंटेंशनली हुआ, ओ सॉरी इंटेंशनली हुआ। ओके, एंटीबायोटिक्स एंड पेस्टिसाइड्स का पाया जाना वो अनइंटेंशनली हुआ। Fine, so that's it friends, यहीं तक था। आप लोग इन चार्ट्स को दो तीन बार ज़रूर रिवाइज़ कर लीजिएगा क्योंकि ये सारी चीज़ों को कवर करते हैं और होपफुल कि आप लोगों को ये फ़ायदेमंद होगा और आप लोगों को अच्छा भी लगेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों तक शेयर करिए और हम लोगों को सपोर्ट करिए। Thank you, bye.